अब देख रहे हैं पुष्प की प्रोसेस और मैं हूँ पुष्प तो फ्रेंट आज हम बात करेंगे नई वेकैंसी की जो की नई वेकैंसी जो आई है वो आई-ओ-सी-यल रिक्वर्मेंट के तरफ से आई है यानि कि इंडियन ओयल कॉर्पोरेशन लिम्टेट के तरफ से वेक कापी सारे फर्म आचुके हैं लेकिन यह नई वह थिया इंडियन ओयल के तरफ से ताप इस पर्म के अपलाई कर सकते हैं बात कर लेते हैं रिटण टेस्ट की तो रिटन टेस्ट की इसमें बताया गया हैर्ट हो है पचीस नवंबर दोजर अठारा कि यानि पचीस नौब्र को इसका रिटन टेस्ट हो जाएगा बात कर लेते हैं एज की तो एज जो इसमें रखा गया वह 18-24 वर्स है तो अगर आप 18-24 वर्स के बीच में आते हैं तो इस फॉर्म के लिए इसमें चूट दी गई है तो इसकी जो लेजिविल्टी वह को 312, 2018 को फुल्भिल होना चाहिए उडिकेंशन जो है वो प्रट मैटरिक के साथ तory टू एर का इडिप्लूमा होना चाहिए ट्रेड ऑपरेंटिस पत के लिए और बात कर लेते हैं टेक् जिसियन पत के लिए टिप्लोमा प्रास वहना चाहिए बद्सिपरियोच्यानétaitकि तो वैकेंसी डीटेल जो इसमें रखा गया वो 228 पोश्ट है ट्रेड अप्रेंटिस के लिए जबकि 295 पोश्ट है टेक्निशियन के लिए बात कर लेते हैं रिटन टेस्ट प्लेज की यानि कहां पर यह एक्जाम लिया जाएगा दोस्तों तो एक्जाम आपको देख रहे होंगे यहां पर चंडिगर्ड जैपूर लखनाव और नियू देली में आप इसकी च्वाइस दे सकते हैं सेंटर की जहां आप एक्जाम देना के लिए 15% वेटेज है और टेस्ट टाइम जो इसमें रखा गया है फ्रेंड वो 90 मिनेट है सो कोश्चन के लिए और आपको इस एक्जाम को क्वालिफाय करने के लिए कम से कम 40% नंबर लाने होंगे फ्रेंड्स बात कर लेते हैं इसमें अपलाई कैसे करना है तो अपलाई क इसमें कि निकाली गए तो यह बिल्कुल ही नई वेकैंस्य तो आप इस फ्रम के अपलाई कर सकते हैं जिसकी लाजड देश 17 नवंबर है तो बस स्वीडियो में इतना ही अगर वीडियो की जान करी अच्छी लगे है तो वीडियो को लाइक करें और ज़्याद जैद चीर कर सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको आने वाले नेक्स्ट वीडियो के बारे में जानकारी मिलती रहे तो चलिए प्रेंग मैं मिलता हूँ आपसे अवले वीडियो में वीडियो देखने के लिए धन्यवाद